Hello and welcome to the channel online अधिकारी। मेरा नाम है Saurabh यादव और आज यहाँ पर हम लोग देखेंगे उत्तराखंड पीसीएस और समीक्षा अधिकारी में जो करंट अफेयर के क्वेश्चन पूछे गए हैं सीधे सीधे उनको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि लगे 440 वोल्ट छूने से तेरे, तो 440 नहीं 441 वोल्ट और लगे 441 वोल्ट अब पढ़ने से तेरे, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं। पहला करंट अफेयर है यहाँ पर कि दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में से किसे टाइम पत्रिका द्वारा एथलीट ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया गया? किसे घोषित किया गया? हमने जब घटना सार का पोस्टमार्टम कराया था, आपने नहीं देखा है तो जाकर सभी वीडियो देख लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण। हमने यहाँ पर देखिए लिखा है कि सिमोन बाइल्स को एथलीट ऑफ द ईयर चुना गया और उसके अलावा ओलिविया रोड्रिगो को क्या चुना गया? एंटरटेनर ऑफ द ईयर, ठीक है। और ये भी याद रखना यहाँ पर ज़रूरी है कि ये अमेरिका की हैं ओलिविया रोड्रिगो, इनको एंटरटेनर ऑफ द ईयर चुना गया है टाइम पत्रिका के द्वारा। और अमेरिका की हैं सिमोन बाइल्स को, जिम्नास्ट हैं, इनको एथलीट ऑफ द ईयर चुना गया है। और इस वर्ष 2021 में टाइम का पर्सन ऑफ द ईयर चुना गया एलन मस्क को, स्पेसएक्स और टेस्ला के सीईओ हैं। और 2020 में टाइम की पर्सन ऑफ द ईयर थी कमला हैरिस। ओके, तो यहाँ पर ये चीज़ क्लियर होती है, इसको हमने टिक किया था, आप लेक्चर में जाकर देख सकते हैं और हमने पढ़ाया था, ठीक है। तो पहला करंट अफेयर ये रहा। अब दूसरा करंट अफेयर की भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2021 के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है या, ठीक है। तो यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। क्या लिखा गया कि इसका आयोजन नवंबर 2021 में जयपुर राजस्थान में किया गया। दूसरा स्टेटमेंट, आयोजन का मुख्य विषय आत्मनिर्भर भारत था, ठीक है। तो क्या यह जयपुर राजस्थान में आयोजित किया गया था? नहीं, केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का 2021 के 40वें संस्करण का उद्घाटन किया। तो कहाँ पर किया? दिल्ली के प्रगति मैदान में किया। यहाँ पर क्लियर हो गया आपको 2021 का, ठीक है। चालीसवां संस्करण था, ये भी याद रखिएगा क्योंकि स्टेटमेंट यूपीपीसीएस भी बना सकता है, बिहार पीसीएस भी बना सकता है। ओके, और यह भारत व्यापार संवर्धन संगठन द्वारा आत्मनिर्भर भारत के विषय, तो यानी आयोजन का मुख्य विषय था आत्मनिर्भर भारत, यानी दूसरा स्टेटमेंट सही है, तो केवल दो सही होगा यहाँ पर, ठीक है। के विषय के साथ वोकल फॉर लोकल के विचार को बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया गया था। बिहार चालीसवें आई I T F का भागीदार राज्य था, राज्य है और फोकस राज्य उत्तर प्रदेश और झारखंड है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट ये भी हैं, ठीक है। तो आई चालीसवें आई I T F का भागीदार राज्य बिहार था, फोकस राज्य यूपी और झारखंड था, तो यहाँ पर ये क्लियर होता है। चलिए अगला करंट अफेयर अगला है, नवंबर 2021 में इंटरपोल के अध्यक्ष चुने गए अहमद नसर अल रईसी किस देश के निवासी हैं? तो वो यूएई के हैं, यूएई के हैं, ठीक है। इंटरपोल के आपके लिए क्वेश्चन बनता है कि इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है और इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी। कभी भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कभी मतलब जलेबी खाने गए हैं दुकान पे, वहाँ पर पूछ दिया जाएगा, है ना।
ठीक है, जनवरी 2022 में निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया? जनवरी 2022 में ओपन रॉक संग्रहालय का उद्घाटन किया गया, कहाँ पर किया गया? तो हैदराबाद में किया गया। ये कहाँ पर? हैदराबाद में। Hyderabad gets of India first open rock museum. Okay, तो हैदराबाद में ओपन रॉक संग्रहालय याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 2023 को किसके अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स 2023 के लिए घोषित किया है यूएन ने, संयुक्त राष्ट्र ने। मोटे अनाज वाली फसलों के लिए यह वर्ष घोषित किया गया है। उसके अलावा भारत का जो बजट 2022-23 था, बजट में अंतर्राष्ट्रीय वर्ष इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट को घोषित किया गया है 2023 के बजट में। ये भी चीज़ याद रखिएगा, शायद स्टेटमेंट बन जाए। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दिसंबर 2021 में नीति आयोग द्वारा जारी राज्य स्वास्थ्य सूचकांक के चौथे संस्करण में निम्नलिखित राज्यों में से किसने छोटे राज्यों की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया? अब हमने जब पढ़ाया था, अब यहाँ पर देखिए हमने उसी पर विशेष टिक किया है और लेक्चर में देखिए टिक किया है, बाद में नहीं टिक किए हैं। छोटे राज्यों की श्रेणी में मिजोरम और मेघालय ने मेघालय ने अधिकतम वार्षिक क्रमिक प्रगति दर्ज की। मिजोरम और मेघालय ने, तो मिजोरम इसमें सही हो गया, मेघालय भी है। मिजोरम और मेघालय ने छोटे राज्यों की श्रेणी में अधिकतम वार्षिक क्रमिक प्रगति दर्ज की है, जबकि केंद्र शासित प्रदेश श्रेणी में दिल्ली के बाद जम्मू कश्मीर ने सबसे अच्छा क्रमिक प्रदर्शन किया है। ये भी याद रखिए, ठीक है। इस रिपोर्ट को स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत शीर्षक से जारी किया गया। ओके, नीति आयोग द्वारा इसको जारी किया गया। राज्य स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक 2021 का दिसंबर 2019-20 का दिसंबर 2021 में जारी किया गया। केरल सबसे शीर्ष पर शीर्ष पर है और उत्तर प्रदेश सबसे निचले स्थान पर है। बड़े राज्यों में उत्तर प्रदेश 19वें स्थान पर है, केरल के बाद तमिलनाडु, फिर तेलंगाना है। ओके, याद रखिएगा ये चीज़ें, केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। शायद उत्तर प्रदेश पीसीएस 2021 में या 2020 में जो एक क्वेश्चन शायद पूछ दिया गया था कि पाँचवें नंबर पे कौन सा राज्य है, ऐसे भी पूछते हैं, मतलब परेशान करने के लिए। केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्रा, महाराष्ट्र। ओके, भूटान ने दिसंबर 2021 में निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of the Druk Gyalpo प्रदान किया? Order of the Druk Gyalpo प्रदान किया किस राज्य के प्रधानमंत्री को? तो ये भारत के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, तो इनको सम्मानित किया गया। लेकिन घटनासार में नगदक पेलजी खोरलो अवार्ड लिखा है, लेकिन इसका नाम एक और है, order of the Druk Gyalpo. Order of the Druk Gyalpo इसी अवार्ड का नाम है, नगदक पेलजी खोरलो भूटान भूटान का सॉरी भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। ओके, आगे बढ़ते हैं। जनवरी 2022 में आयोजित भारत के राष्ट्रीय युवा महोत्सव के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? अब देखिए, आयोग जो क्या है कि लोक सेवा आयोग थोड़ा सा टफ कर रहा है। टफ का मतलब कि स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछ रहा है, तो उसी प्रकार से स्टेटमेंट वाइज ही करंट अफेयर पढ़िए और वैसे ही हमने घटनासार में पढ़ाया भी है, जहाँ ज़रूरत है उसको बताया है उसी प्रकार से। यहाँ पर लिखा है कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव का बीसवां संस्करण था यह।
2022 में जो जो आयोजित किया गया तो यह बीसवां संस्करण था, तो यह गलत है, यह पच्चीसवां संस्करण था, ठीक है, पहला गलत। इसका आयोजन पुडुचेरी में किया गया, तो इसका आयोजन कहाँ पे किया गया है? इसका आयोजन राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 आज़ादी का अमृत महोत्सव के भाग के रूप में आयोजित किया जा रहा है। कहाँ पर आयोजित किया गया, पूरा इसको पढ़ते हैं। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 भारत के प्रधानमंत्री 12 जनवरी 2022 को पुडुचेरी में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 12 जनवरी को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन करेंगे, यानी कर चुके हैं, ठीक है। तो यहीं पर ये पहले स्टेटमेंट दोनों आंसर हो गए, पुडुचेरी में आयोजन किया गया यानी दूसरा स्टेटमेंट सही है, बीसवां नहीं पच्चीसवां संस्करण था, ठीक है। तो 12 जनवरी को कौन सा दिवस होता है, ठीक है, ये राष्ट्रीय युवा महोत्सव है, महोत्सव है, केवल दो यहाँ पर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जनवरी 2022 में घोषित भारत के तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा ऐसे कथन सही है? कौन सा ऐसे कथन सही है? अब देखिए यहाँ पर हमने टिक किया है, जितना टिक किया है उतना ही इस, ये स्टेटमेंट रखे गए हैं। लेक्चर देखिएगा, सेम टू सेम ऐसे ही टिक किए गए हैं, ऐसे ही हमने बताया है। अब लिखा है कि उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में विजेता घोषित किया गया है। किसको? अब यहाँ पर देखिए सर्वश्रेष्ठ राज्य के पुरस्कार के लिए पहला स्थान उत्तर प्रदेश का रहा, ठीक है, जबकि दूसरा व तीसरा स्थान राजस्थान व तमिलनाडु का रहा। ये भी याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश पहला, तो पहला स्टेट में उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर को उत्तरी जोन श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ जिला घोषित किया गया। अब यहाँ पर देखिए सर्वश्रेष्ठ जिले व सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत के पुरस्कार पाँच अलग अलग क्षेत्रों में दिए गए, उत्तर, पश्चिम, दक्षिण, पूर्व या पूर्वोत्तर में दिए गए। उत्तर क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरनगर, सॉरी मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश को मिला है, जबकि सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार अल्मोड़ा उत्तराखंड जिले की घसपड़ पंचायत के लिए दिया गया है, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, ये आगे पूछा जा सकता है, यूपी पीसीएस, बिहार पीसीएस का भी एग्जाम होने वाला है, उसमें भी पूछा जा सकता है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, तो याद रखिएगा। जल संरक्षण एवं प्रबंधन के क्षेत्र में सराहनीय कार्य के लिए केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय द्वारा वर्ष 2020 के जल शक्ति पुरस्कारों की घोषणा की गई, ठीक है, तो याद रखिएगा दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं, ठीक है, सी आंसर सही है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में एक लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी में शीर्ष तीन सबसे स्वच्छ शहरों में शामिल नहीं था? कौन सा है जो शीर्ष तीन सबसे स्वच्छ शहरों में शामिल नहीं था? लेकिन याद रखिए किस प्रकार से पूछें टप करने के लिए, एक लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी में, एक लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी में। अब यहाँ पर लिखा है, अब हम पूरा इसको पढ़ते हैं। चलिए पहले एक लाख से तीन लाख की जनसंख्या वाले शहरों में स्वच्छतम शहर का पुरस्कार नई दिल्ली को प्राप्त हुआ। इस श्रेणी में शहरों में दूसरा व तीसरा स्थान अंबिकापुर, छत्तीसगढ़ और तिरुपति का रहा, यानी नई दिल्ली, अंबिकापुर और तिरुपति रहा। दिल्ली, अंबिकापुर, तिरुपति, इंदौर तो है ही स्वच्छ में, इंदौर तो पहले पर ही है, ठीक है। एक लाख से ऊपर की बात हो रही तो इंदौर तो है ही, इंदौर भी है, कहाँ गया, हाँ हाँ इंदौर भी है, तिरुपति भी है, विजयवाड़ा नहीं होगा, सूरत भी है, ठीक है। इंदौर, ये देखिए आप पूरा पढ़ लेते हैं। आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय ministry of housing and urban affair के द्वारा जारी किया गया स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार। स्वच्छ अमृत महोत्सव नाम से आयोजित इस कार्यक्रम के तहत इन पुरस्कारों का वितरण किया गया। मध्य प्रदेश के इंदौर को पुनः देश के सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार इन पुरस्कारों के तहत दिया गया। यह लगातार पांचवा वर्ष है जब इंदौर को यह पुरस्कार प्राप्त हुआ है। स्वच्छता के इन पुरस्कारों का वितरण जनसंख्या के अनुसार विभिन्न श्रेणियों में किया गया। दस लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों में इंदौर को जहां दिया गया क्लीनेस्ट सिटी, वहीं सूरत व विजयवाड़ा इस मामले में क्रमशः दूसरे व तीसरे स्थान पर रहे। इंदौर, विजयवाड़ा, सूरत, उसके अलावा एक लाख से तीन, एक लाख से तीन लाख की बात करें तो नई दिल्ली, उसके बाद आ गया अंबिकापुर, उसके बाद तिरुपति है। तीन सौ बहत्तरवां स्थान, सबसे निचला स्थान एक से तीन लाख में सासाराम बिहार का है, ठीक है। और यहाँ पर दस लाख से अधिक में अड़तालीसवां स्थान कोटा राजस्थान का है। तो इसको बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको बहुत ही अच्छे से इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन जो अभी अभी था तो इसमें कौन सा सही होगा? तिरुपति भी है, विजयवाड़ा, तिरुपति नहीं है, इंदौर होगा। इंदौर जो है दस लाख से अधिक में है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में उत्तर प्रदेश ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो स्वच्छ सर्वेक्षण में चौथा नहीं है, तीसरा नहीं है, छठा नहीं है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं आंसर होगा। ओके, अभी हमने पढ़ा, ठीक है। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हमने देखिए टिक किया है एकदम सही तरीके से, वहीं से हमने फोटो रखा है। निम्नलिखित में से कौन सा देश जनवरी 2022 को प्रशांत महासागर में शुरू हुए युद्धाभ्यास सी ड्रैगन 2022 में शामिल नहीं था? सी ड्रैगन 2022 में शामिल नहीं था। अब यहाँ पर हमने देखा, यहाँ पर देखिए अमेरिका के गुआम तट पर संपन्न हुआ था सी ड्रैगन जो अभ्यास था 2022 वाला। इसमें क्वाड देश, क्वाड में इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका, इसने भाग लिया क्वाड में। इसके अलावा कनाडा और दक्षिण कोरिया की नौसेनाओं ने भी भाग लिया, यानी Bharat, Australia, Japan, America, Canada और दक्षिण कोरिया, ठीक है। तो यहाँ पर जापान भी है, भारत भी है, दक्षिण कोरिया भी है, फिलीपींस नहीं है, और यहाँ पर टिक है, इसको याद कर लीजिएगा। इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके पीसीएस प्री में। India state of forest report 2021 के अनुसार कितने राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों में उनके भौगोलिक क्षेत्र का 33% से अधिक क्षेत्रफल वनाच्छादित है? अब यहाँ पर देखिए लिखा है India state of forest report, घटनासार में ही हमने बहुत बताया इसको, एक बार और पढ़िएगा आप लोग। यहाँ पर लिखा हुआ है कि रिपोर्ट के अनुसार 17 के राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों का 33% से अधिक भौगोलिक क्षेत्र अनाच्छादित है। इन राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में से लक्षद्वीप, मिजोरम, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, अरुणाचल प्रदेश और मेघालय में 75% से अधिक वन क्षेत्र हैं। अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण और पॉइंट मिला, यानी 17 राज्यों हैं, 17 राज्य केंद्र शासित प्रदेश जहाँ पर 33% उनके क्षेत्रफल का 33% से ज़्यादा वनाच्छादित है, वहाँ पर फॉरेस्ट और ट्री कवर हैं। उसके अलावा लक्षद्वीप हो गया, मिजोरम हो गया, ठीक है, और यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश हो गया, मेघालय, ठीक। चार राज्य जो है कि नॉर्थ ईस्ट के, लक्षद्वीप, मिजोरम, अरुणाचल और मेघालय। अंडमान और निकोबार भी है जहाँ पर 75% से अधिक वन हैं। ओके, और बाकी यहाँ पर जो जो चीज़ें हैं इसको एक बार और पढ़िएगा। 1987 से यह रिपोर्ट जारी होती है, दो वर्षों में एक बार, यह सत्रहवीं रिपोर्ट थी, जिस रिपोर्ट के अनुसार भारत के पूरे भौगोलिक क्षेत्र का 24.62% तक वन और ट्री यानी फॉरेस्ट एंड ट्री कवर है। ओके, चलिए, तो यानी कितने राज्य हैं? सत्रह राज्य, सत्रह यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा, सत्रह, ठीक है, सत्रह। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक शहर को स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में उत्तर प्रदेश में कचरा मुक्त शहर श्रेणी में स्टार रेटिंग से सम्मानित किया गया है? अब ये घटना सार में नहीं दिया गया था, आपका थोड़ा सा यहाँ पर दायित्व तो बनता है कि आप इनको सर्च करिएगा, इसको सर्च करिएगा और कमेंट करिएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन स्वच्छ सर्वेक्षण पर कुछ ज़्यादा ही फोकस आयोग का हो गया समीक्षा अधिकारी मेंस के एग्जाम में, तो स्वच्छ सर्वेक्षण पर ज़्यादा कई तरीके से यहाँ पर देखिए कचरा मुक्त शहरों के लिए रेटिंग 2018 शुरू की गई थी। इंदौर, सूरत, नई दिल्ली, नवी मुंबई, अंबिकापुर, मैसूर, नोएडा, विजयवाड़ा और पाटन को फाइव स्टार रेटिंग दी गई। यहाँ पर नोएडा है, इनको फाइव स्टार रेटिंग दी गई, जबकि इस वर्ष जबकि एक सौ तिरालीस शहरों को थ्री स्टार रेटिंग की मान्यता दी गई है। तो यूपी के कितने हैं उसको आप लोग कमेंट करिएगा और इस क्वेश्चन का आंसर भी आप लोग कमेंट करिएगा, ठीक है। अब इसी स्वच्छ सर्वेक्षण से तीन चार क्वेश्चन फेंक दिया है आयोग ने। जनवरी 2022 में निम्नलिखित में से किसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के दसवें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो याद रखिए यहाँ पर ये दसवें अध्यक्ष हैं, दसवें नंबर के अध्यक्ष हैं, याद रखिए पूछा जा सकता है। तो यस सोमनाथ हैं, नए अध्यक्ष बने हैं, के सिवान जी थे उनके बाद। ओके, अगला क्वेश्चन नवंबर 2021 में, ये शायद क्वेश्चन उत्तराखंड पीसीएस का है। नवंबर 2021 में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने एशिया के सबसे बड़े हवाई अड्डे का शिलान्यास कहाँ किया? कई लोगों ने कुशीनगर मार के आया, लेकिन नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जेवर का है। ये नवंबर की बात हो रही है, कुशीनगर तो शायद सितंबर वगैरह में हुआ था इसका उद्घाटन। तो ये नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। और बाकी कुछ लोगों को अगर दिल्ली पता ही रहा, रहा होगा, केम्पेगौड़ा पता रहा होगा, तो ये लोग कर लिए होंगे, इसी में कंफ्यूज थे, दो लोग दो में कंफ्यूज थे। तो कुशीनगर नहीं है, नोएडा है। ओके, याद रखिएगा। प्रसिद्ध गंगा सागर मेला निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में आयोजित किया जाता है? यह पश्चिम बंगाल में आयोजित किया जाता है। गंगा सागर मेला पश्चिम बंगाल में कोलकाता के निकट हुगली नदी के तट पर लगता है। हुगली नदी याद रखिएगा, ये उसी जगह पर लगता है जहां गंगा नदी बंगाल की खाड़ी में जाकर मिलती है। जहां गंगा और सागर का मिलन होता है उसे गंगा सागर कहा जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ चलचित्र ड्रामा के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 जीता? कौन सी फिल्म है? तो द पावर ऑफ डॉग है। द पावर ऑफ डॉग है, बहुत महत्वपूर्ण है।
अब यहाँ पर देखिए ये Golden Globe award, सर्वश्रेष्ठ film the power of the the power of the dog, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता विल स्मिथ बड़े फेमस थे थप्पड़ लगाने के लिए, अभिनेत्री सर्वश्रेष्ठ निकोल किडमैन, निकोल किडमैन है। ओके, तो ये याद रखिएगा ये तीनों नाम। अभी ऑस्कर आया नहीं है, ऑस्कर आ जाएगा तो वो भी महत्वपूर्ण हो जाएगा, ऑस्कर से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अब ये जो है कि सीईओ, कई सीईओ हैं भारतीय जो लोग बन गए हैं, जैसे गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, ट्विटर, एडोबे। तो अगर यहाँ पर किसी को पता रहता, किसी को पता रहता कि सत्या नडेला माइक्रोसॉफ्ट के हैं, सत्या नडेला जो है कि माइक्रोसॉफ्ट के हैं, है ना, बी का वन, बी का वन जिसने लगा दिया एक ही बार में उसका सब सही हो जाएगा। बी का वन लगा दिए तो ए का टू हो गया, सुंदर पिचाई हो गए, ए का टू हो गया। अब यहाँ पर सी का थ्री हो जाएगा, ट्विटर के पराग अग्रवाल हैं, और डी का फोर हो जाएगा, डी का फोर एडोबे के शांतनु नारायण हैं। तो यहाँ पर कुछ लोग हैं, पराग अग्रवाल ट्विटर के हैं और सत्या नडेला माइक्रोसॉफ्ट, सुंदर पिचाई अल्फ़ाबेट, शांतनु नारायण एडोबे के, अरविंद कृष्ण आईबीएम के हैं। महत्वपूर्ण हैं, पूछे जा सकते हैं क्योंकि पराग अग्रवाल अभी जल्दी बने हैं तो ये इसलिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व रैपिड शतरंज 2021 किसने जीता? ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हो जाता है कि विश्व रैपिड शतरंज किसने जीता 2021, ये क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए क्योंकि भारतीय लोगों का इसमें कोई वो नहीं है, लेकिन फिर भी पूछे हैं। तो फिडे विश्व शतरंज, विश्व रैपिड शतरंज 2021 जो है कि इसका खिताब उज्बेकिस्तान के गत विजेता नोडिरबेक अब्दुसत्तारो सत्तोरो ने जीता है, जबकि महिला वर्ग में रूस की अलेक्सांद्रा कोस्टेनिकोवान इन्होंने जीता है। भारत के डी गुकेश ओपन वर्ग में सर्वोच्च नौवें स्थान पर रहे, भारत के डी गुकेश नौवें स्थान पर रहे, जबकि महिला वर्ग में भारत की कोनेरू हम्पी ने छठा स्थान प्राप्त किया है। हो सकता है इसकी वजह से ये क्वेश्चन उठाया गया हो, यानी भारत के डी गुकेश कितने नौवें स्थान पर रहे, महिला वर्ग में भारत की कोनेरू हम्पी ने छठा स्थान प्राप्त किया, इसलिए इस क्वेश्चन को उठा दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? यूपीपीसीएस ने पूछा था और इसके लिए जो पूरे दिवस हैं इसका एक लेक्चर आपको दिया जाएगा, संभवतः 25 मई के आसपास आपको दिया जाएगा। यूपीपीसीएस पे फोकस करके जितने भी दिवस होंगे सबको थीम के साथ बेहतर तरीके से आपको लेक्चर दिया जाएगा, अपडेटेड थीम, क्योंकि 2020 नहीं 2021 पीसीएस में कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, 2021 में क्वेश्चन पूछे गए थे ए, कम से कम तीन, तीन या चार क्वेश्चन सीधे सीधे दिवस से पूछे गए थे, सीधे सीधे। इतना कर, इतना जीएस पढ़ते रहो, तीन चार क्वेश्चन दिवस से आ जाते हैं और दो दो एक एक क्वेश्चन से लोग बाहर हो जाते हैं, है ना। तो सी सेट भी पढ़ते रहिए, सी सेट में कम्युनिकेशन का सेक्शन जो है हम कंप्लीट करेंगे और प्रयास रहेगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो हैं सी सेट के मैथ वगैरह के, रीजनिंग वगैरह के, उसको भी हम आपको कंप्लीट कराएं, ठीक है। और हिंदी का सेक्शन आप लोग तैयार कर सकते हैं, घटना चक्र वगैरह या फिर हिंदी में जितना भी पूछा जाता है, वैसे जनरली हिंदी में ठीक ठाक लोग कर लेते हैं सी सेट में। चलिए देखते हैं विश्व ओजोन दिवस, और इस वर्ष विश्व ओजोन दिवस की थीम तो अभी आई नहीं होगी, अगर हो थीम पता हो सर्च करिएगा, अगर मिले तो कमेंट करिएगा विश्व ओजोन दिवस के बारे में। निम्नलिखित समाचार पत्रों में से किसने प्रतिष्ठित लोक सेवा श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2021 जीता है? अब ये पुरस्कार दिया गया था जून वगैरह में और एग्जाम हुआ था शायद 3 अप्रैल को एग्जाम हुआ था उत्तराखंड का, उसमें पूछे हैं। और यही एक क्वेश्चन शायद समीक्षा अधिकारी या यूपीपीसीएस में भी पूछा गया था, तो पुराना क्वेश्चन है। तो इसमें देखिए पब्लिक सर्विस में द न्यूयॉर्क टाइम्स को दिया गया था, इतना महत्वपूर्ण नहीं है लेकिन पूछ लिए हैं ये। वैसे पेपर तो दिसंबर में ही होने वाला था, दिसंबर या जनवरी में होने वाला था उत्तराखंड पीसीएस का, इसलिए पेपर शायद बन चुका रहा हो पहले का, तो कुछ क्वेश्चन अपडेट किए हैं इसमें। ठीक है, तो यहाँ पर क्लियर हुआ। किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री को ऑस्कर 2022 के लिए नामित किया गया था? नामित किया गया था। ठीक है, ऑस्कर तो अभी नहीं मिला है, क्या मिल गया है क्या अभी हमें तो पता नहीं है। किस भारतीय फिल्म को? तो ये फिल्म है writing with fire, writing with fire. और क्वेश्चन पूछा जा सकता है किसके द्वारा ये फिल्म? अब फिल्म भाई रिंटू थॉमस एंड सुस्मित घोष, रिंटू थॉमस और सुस्मित घोष, ये है फिल्म, इसको नॉमिनेट किया गया था राइटिंग विथ फायर, आग से लिखना, राइटिंग विथ फायर। किस भारतीय राज्य ने जनवरी 2022 में छात्र स्टार्टअप और नवाचार नीति 2.0 शुरू की? तो कौन सा वह राज्य है जिसने शुरू किया? तो गुजरात राज्य है, गुजरात, गुजरात ने शुरू किया। छात्र स्टार्टअप और नवाचार नीति 2.0 की शुरुआत गुजरात राज्य ने किया। ठीक है, निम्नलिखित में से किसे नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया था? तो हमने नोबेल पुरस्कार आपको जब ट्रिक बताई, नोबेल पुरस्कार की ट्रिक के लेक्चर में वहाँ पर पढ़ा हुआ है, आप देख सकते हैं, याद कर लीजिए, क्योंकि 12 जून से पहले पहले नोबेल पुरस्कार नहीं मिलने वाले। सितंबर में नोबेल पुरस्कार संभवतः मिलता है, तो उसके पहले पहले यही है। और यहाँ से क्वेश्चन हर एक एग्जाम में अभी पूछे जा रहे हैं। तो हमने ट्रिक बताई है, मारा मुंह तोड़ दिया और मिल गई शांति, यानी मारिया रेसा और दमित्री मुरातो, यानी मारा मुंह तोड़ दिया मुरातो और मिल गई शांति, तो यानी शांति का ये है, ये ट्रिक थी। ठीक है, बाकी ट्रिक देखिएगा, बहुत अच्छी ट्रिक है। अब यहाँ पर अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? प्रियंका मोहिते दुनिया की 10वीं सबसे ऊंची पर्वत चोटी माउंट अन्नपूर्णा पर फतेह हासिल करने वाली पहली भारतीय महिला, first Indian women to scale Mount Annapurna बनी है। ओके, तो कमेंट करिएगा ये कहाँ की हैं, किस राज्य की हैं। ओके, और अन्नपूर्णा पर्वत कहाँ पर है, तो कौन है? प्रियंका मोहिते। स्वर्गीय लता मंगेशकर को भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न किस वर्ष प्रदान किया गया था? ठीक है, किस वर्ष प्रदान किया गया, इनसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लता जी से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। 2001 में भारत रत्न से सम्मानित, 2001 में, उन्नीस सौ नवासी में इनको दादा साहब फाल्के पुरस्कार सम्मानित किया गया। कमेंट करिएगा दादा साहब फाल्के पुरस्कार कब से दिया जाता है और पहली बार किसे दिया गया था। स्वर कोकिला नाम से यह चर्चित हैं।
और उन्नीस सौ उनतीस में इनका जन्म हुआ था। कितनी हिसाल के लिए तेरह वर्ष की उम्र में मराठी फिल्म कितनी हिसाल के लिए उन्होंने पहला गाना गाया था। उन्नीस सौ बयालीस में मराठी फिल्म पहली मंगला गौर में अभिनय भी उन्होंने किया था। स्टेटमेंट इनसे बनाए जा सकते हैं, यूपीपीसीएस में बेहतर स्टेटमेंट बनाए जा सकते हैं। दो हज़ार एक में भारत रत्न, उन्नीस सौ नवासी में दादा साहब फाल्के पुरस्कार, स्वर कोकिला से प्रसिद्ध थी। उन्नीस सौ उनतीस में इनका जन्म हुआ था। तेरह वर्ष की अवस्था में कितनी हिसाल मराठी फिल्म के लिए अपना पहला गाना इन्होंने गाया था। उन्नीस सौ बयासी में मराठी फिल्म पहली मंगला गौर में पहली मंगला गौर में अभिनय भी किया था। उन्नीस सौ छियालीस में हिंदी फिल्म आपकी सेवा में इन्होंने अपना पहला हिंदी गाना रिकॉर्ड किया, याद रखिएगा आपकी सेवा में, ओके। और पूरे कैरियर में इन्होंने लगभग तीस हज़ार तक गाने गाए। भारत रत्न और दादा साहब फाल्के के अलावा इन्हें उन्नीस सौ नवासी में उन्नीस सौ निन्यानवे में नाइनटीन नाइन्टी नाइन में पद्म विभूषण, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में पद्म भूषण, दो हज़ार नौ में National Order of the Legion of Honour France सरकार के द्वारा, तीन बार राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, चार बार फिल्म फेयर, सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायिका पुरस्कार सहित अनेक महत्वपूर्ण पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। तो इनसे स्टेटमेंट बनेंगे, बन सकते हैं, और क्योंकि सबका ध्यान इन पर बहुत है क्वेश्चन पूछने में, जैसे पूछ लिया उत्तराखंड पीसीएस ने, ओके। तो दो हज़ार एक में इनको दिया गया था भारत रत्न। मिताली एक्सप्रेस एक नई यात्री रेल जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया था, ढाका को किस भारतीय शहर से जोड़ती है? तो कई ट्रेनें थीं, यहाँ पर मिताली एक्सप्रेस लिखा गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके बांग्लादेशी समकक्ष शेख हसीना ने हाल ही में मिताली एक्सप्रेस नाम की नई यात्री ट्रेन का उद्घाटन किया। यह बांग्लादेश में सीमावर्ती रेलवे स्टेशन चिलाहाटी के माध्यम से ढाका को पश्चिम बंगाल में न्यू जलपाईगुड़ी से जोड़ती है। इसके अलावा मैत्री एक्सप्रेस थी ढाका को कोलकाता, मैत्री ढाका को कोलकाता, ढाका ढा और का से कोलकाता। और बंधन एक्सप्रेस, बंधन खुल गया, खुला कहाँ पर? कोलकाता में, यानी बंधन खुलना से कोलकाता के बीच में, ओके। बंधन खुल गया, खुला कहाँ? कोलकाता में। और मैत्री, मैत्री ढाका, ढा ढाका का से कोलकाता, लेकिन ये ढाका से न्यू जलपाईगुड़ी थी। कौन सी? Mitali express, Dhaka to New Jalpaiguri. याद रखिएगा, थोड़ा सा पुराना है लेकिन पूछा जा सकता है, कभी कभी तो दो साल पहले का भी पूछ लेते हैं, जैसे दो हज़ार अट्ठारह या उन्नीस में यूपी पीसीएस ने पूछा था, पता नहीं कौन सी रैंकिंग पूछी थी, दो साल पहले की रैंकिंग पूछ रहे हैं कि बताओ भाई। तो the world beneath his feet निम्नलिखित में से किनकी जीवनी है? तो यह जीवनी पुलेला गोपीचंद की है। Pullela Gopichand, the world beneath his feet किसकी जीवनी है? पुलेला गोपीचंद की जीवनी है। The world beneath his feet है is a biography of badminton player and current chief national coach for India national badminton team Pullela Gopichand. He is one of the few legendary sportsman awarded almost all prestigious sports awards such as Arjun award, Rajiv Gandhi Khel Ratna, Padma Shri, Dronacharya award और राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। He was also awarded Padma Bhushan in दो हज़ार चौदह। ओके, तो ये हैं क्या क्वेश्चन क्या है? The world beneath hit his feet, his feet, okay, Pullela Gopichand, okay, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है क्वेश्चन। तो ये रहे करंट अफेयर के जो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। शायद एक स्लाइड और नहीं है, नहीं है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और जो घटनासार पढ़ाया गया है, घटनासार का जो पोस्टमार्टम किया गया है उसको अच्छे से पढ़ लीजिए। नई वाली घटनासार आ जाएगी तो उसको हम अच्छे से पढ़ा देंगे आपको। और ट्रिक के, ट्रिक का लेक्चर रेगुलर दिया जाता है। वैसे दो दिन से थोड़ा हम व्यस्त थे इसलिए लेक्चर नहीं आ पा रहे हैं, संभवतः आज मिल जाएगा या कल आपको ट्रिक के ज़रूर लेक्चर मिलेंगे। बाकी फिजिक्स का लेक्चर चल ही रहा है, फिजिक्स को पढ़ते रहिए। और आज क्विज नहीं हो पाया है मॉर्निंग में, थोड़ा बिजी थे, थे नहीं, तो ये क्विज रेगुलर Saurabh Official पर होंगे, रेगुलर होंगे, करंट अफेयर के भी होंगे। Saurabh Official Telegram की लिंक डिस्क्रिप्शन दी गई, उसको ज्वाइन करिए। और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अगर आपको फ़ायदा हो रहा है तब करिए, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, बहुत बहुत धन्यवाद।